Hello everyone, welcome to today's video. And सबसे बड़ा क्वेश्चन जो मुझे आप लोग पूछते हो वो ये होता है कि यार कौन से कॉइन में ट्रेड करना है, ये हम कैसे फाइंड करें, राइट right, तो आज मैं आपको एक बहुत ही सिंपल तरीका दिखाऊंगा, और भी तरीके होते हैं लेकिन ये सबसे सिंपल है, सबसे बिगिनर फ्रेंडली तरीका होता है। एंड इसके लिए हम कॉइन मार्केट कैप का यूज़ करेंगे। किस तरीके से आप ट्रेंडिंग कॉइन फाइंड कर सकते हो एंड उन पर ट्रेड्स ढूंढ सकते हो, क्या ऊपर जाएगा क्या नीचे जाएगा ये देख सकते हो। इसके अलावा हम bitcoin की अपडेट की भी बात करेंगे, कुछ ऑल्ट कॉइन्स मैं आपसे डिस्कस करूंगा सेम टेक्निक को यूज़ करके एंड we can see कि वो किस तरीके से परफॉर्म करते हैं। आप वीडियो के एक दो दिन बाद देख सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की video. Let's go to the screen. So start करते हैं हम bitcoin के ही फोर आवर के चार्ट से एंड यहाँ पे हम देख सकते हैं कि क्या हुआ मार्केट में। फर्स्ट ऑफ ऑल ये वाला एरिया जो कि यूजुअली एज अ सपोर्ट नहीं यूज़ होता है, एज अ सपोर्ट यहाँ पे bitcoin ने बना लिया है एंड bitcoin जो है यहाँ से बाउंस किया है, तो हम इसको एज अ इंटरिम सपोर्ट ले सकते हैं अब, ठीक है। एक सपोर्ट पे अगर हमें दिखता है वॉल्यूम स्पाइक के साथ अपसाइड मूव, तो that support becomes more strong. तो करेंटली ये एक सपोर्ट बन गया है जो कि पहले नहीं हुआ करता था, अब सरप्राइजिंगली यहाँ पे आ गया है। इसको भी अब हम यहाँ पे ध्यान में रखेंगे जब तक ये ब्रेक नहीं होता है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी लग रही है कि हम एक रेंज मूवमेंट यहाँ पे फॉर्म कर रहे हैं ऊपर वाले रेजिस्टेंस और इस सपोर्ट के साथ, and will need to see कि ये किस तरीके से वर्कआउट करता है। This is a new support, तो इसको भी मैं इतना ट्रस्ट नहीं करता हूँ, बट will see क्या होता है। आज का अगर हम मार्केट देखें तो मार्केट लुक्स लाइक that आज भी हम थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, वापस से इस एरिया पे जा सकते हैं। कल हमने देखा था कि हम गए थे इस एरिया में 26,800 गए थे, लेकिन अगले ही कैंडल में हम वापस आ गए थे। तो this could have been to you know clear out some shorts. अब प्राइस धीरे धीरे जो है ढंग से जा रहा है, बिल्ड कर रहा है। जब भी एक कैंडल में जाके हम वापस नीचे आ जाते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम नीचे जाएंगे, there could be another push on the upside. तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। आज bitcoin कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ऊपर ही जाएगा ऐसा लग रहा है। एसपीएक्स के साथ भी हमने ये देखा कल कि एक्सपीएक्स नीचे ब्रेकआउट हुआ, अब रिटेस्ट करने जा रहा है वो अपने रेजिस्टेंस को। आज का अगर हम देखें फ्यूचर्स का मार्केट तो it looks positive, तो गुड चांस कि एसपीएक्स जो है कुछ इस तरीके का मूव प्लान कर रहा है, रेजिस्टेंस से निकल के फिर वो नीचे जाएगा। तो हमें ध्यान में रखना है अगर एसपीएक्स यहाँ से रेजिस्टेंस से नीचे आता है then it's good, तब हम शॉर्ट की साइड फोकस कर सकते हैं। लेकिन अगर हम रेजिस्टेंस ब्रेक करके ऊपर जाना स्टार्ट करते हैं एंड इस तरीके का मूव आता है, that means that market will be bullish, right. But currently short term में crypto मार्केट लुक्स लाइक थोड़ा बहुत और बुलिश मोमेंटम इसमें बचा है। कल काफ़ी सारे कॉइन्स पंप हुए, कल मैं थोड़ा बिजी था बट हम यहाँ पे फिर भी ट्रेड कर रहे थे, आपसे मैंने शेयर किया था। पेपे वाज there, पेपे हमने आपसे वीडियो में बात की थी एंड पेपे पे एक वीसीपी पैटर्न हमें देखने को मिल रहा था, तो इसको हम डिस्कस करते हैं। एंड पेपे होपफुली आप लोगों ने यहाँ पे कैच किया होगा। सो पेपे का अगर हम यहाँ पे देखें तो वीसीपी पैटर्न, जिन लोगों को नहीं पता, वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न होता है। इसका मतलब क्या होता है दैट यहाँ पे प्राइस जो है ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था बट उसको नीचे खींच लिया गया।
बट बेयर्स इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, बुल्स इसको वापस से ऊपर लेके आए, फिर बेयर्स ने दोबारा ट्राई करी, लेकिन इस बार बेयर्स और भी ज़्यादा कमज़ोर हो गए एंड फिर से अपसाइड पे पुश किया गया। तो इस तरीके से वॉलिटिलिटी ऑफ गोइंग डाउन जो है कंप्रेस हो रही थी एंड फिर वो ऊपर की साइड ब्लास्ट ऑफ करती है। तो ये कल मैंने आपको हिंट भेजा था, होपफुली किसी ने स्टडी किया होगा इसको और लिया होगा, हमने पर्सनली लिया था। इस तरीके से कुछ ये ट्रेड फॉर्म होता है। इसके अलावा हमने टीआरबी पे भी ट्रेड किया। टीआरबी अब बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो गया है, it's better to stay away from it, link था एंड सो ऑन। बट आज किस पे ट्रेड करेंगे, तो किस तरीके से आप जो है इस मार्केट में ढूंढ सकते हो, तो आपको उसके लिए जाना है कॉइन मार्केट कैप के ट्रेंडिंग वाले टैब में एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन-कौन से कॉइन्स इस टाइम पे ट्रेंड कर रहे हैं। ट्रेंड का मेनली मतलब ये होता है कि उन पे वॉल्यूम जो है इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पे हमें देखा पेपे, पेपे ऑलरेडी हम जो है ट्रेड कर रहे हैं। सेकंड हमारे पास bitcoin है जो कि ऑलवेज होता है। फिर शिबा इनू है, शिबा इनू को देखते हैं तो शिबा इनू में आप देख सकते हो वॉल्यूम थर्टी परसेंट इंक्रीज हुई है ट्वेंटी फोर आवर्स में। एंड फिर हम देखते हैं कि इस पे प्राइस इंपैक्ट क्या हुआ है। तो अगर हम शिबा इनू के चार्ट पे जाते हैं तो यहाँ पे कुछ खास अपसाइड मूव नहीं आया, तो there is a good chance कि शिबा इनू जो है यहाँ पे एक अपसाइड मूव दे सकता है। अगर हम इसको डेली में देखें तो लास्ट अपसाइड मूव इस पे चार पाँच दिन पहले आया था एंड ट्वेंटी फोर आवर्स में वॉल्यूम इंक्रीज हुई है, तो गुड चांस कि it might go up again. तो इस पे हम ध्यान रखेंगे। I know it's a meme coin, लेकिन मीम कॉइन हो या कुछ भी हो आपको तो ट्रेड करना है। तो दिस इज दी सपोर्ट जो अभी शिबा इनू ने ले रखा है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस तरीके के ट्रायंगल में जो है पूरा का पूरा मूवमेंट हो रहा है। तो there is a good chance of a breakout and अगर ब्रेकआउट एक अच्छी वॉल्यूम से होता है तो वहां पे लॉन्ग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। सो हम यहाँ पे इसके लिए एक अलर्ट लगा देंगे and this will be in my watch list today. Trade लेने के लिए टाइमिंग सबसे इंपॉर्टेंट होती है, वेट आपको अच्छे से करना चाहिए, don't try to hurry into things. Second, फिर आप अगर और ट्रेंडिंग कॉइन्स देखें तो यहाँ पे Luna, both of the Luna pairs are trending right now and आप इसमें भी देख सकते हो कि काफ़ी राइज आया पिछले कुछ घंटों में, तो इसको भी एक बार देख लेते हैं। सो लूना कुछ इस तरीके से राइज किया है। अब लूना जो है हमारे 15 मिनट्स वाले मेथड पे ज़्यादा बेटर सूट करेगा मेरे हिसाब से। तो अगर आप लूना को कुछ भी करना चाह रहे हो, I think Luna पे थोड़ा सा और अपसाइड आएगा अभी, तो 15 मिनट्स के मेथड से मैं देखूंगा कि कब ये ग्रीन टर्न होता है and I will be aiming for the long since the market is bullish right now. तो इसको थोड़ा वेट करके लेंगे एंड इस पर भी मैं थोड़ा अलर्ट लगा देता हूँ इन केस ये ऊपर जाता है। तो दिस इज़ दी 15 मिनट्स में अलर्ट एंड 4 आवर्स पे हम वापस से देखते हैं इसको एक बार। तो यहाँ पे कोई क्लियर पैटर्न हमें नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन विल सी, इसको मैं थोड़ा नज़र में रखूंगा। वैसे भी अब ये मीम कॉइन है तो इस तरीके से इसको देखना पड़ता है। लिंक हमने ऑलरेडी कल ट्रेड कर लिया है। रिपल फिर अनदर है, रिपल यहाँ पे थोड़ा नेगेटिव सा लग रहा है, तो यहाँ पे हम जाके रिपल को चेकआउट करते हैं। सो रिपल आप देख सकते हो कि एक डाउन ट्रेंड में है, there is nothing bullish about it. तो इसको आप शॉर्ट्स की साइड से ज़्यादा देख सकते हो, you can look at it on from the shorts perspective. And इसी तरीके से आप मेनली ट्रेंडिंग कॉइन्स को लेके जिनमें अच्छी वॉल्यूम है उन पे एनालिसिस करके जल्दी जल्दी ट्रेड्स ले सकते हो। तो इस टेक्निक को आप ध्यान में रखो। अगर आप स्ट्रगल होता है कि मैं कौन से कॉइन्स ट्रेड करूं, कहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम है, किस तरीके से मैं इसको कर सकता हूँ, तो सबसे ईजी तरीका यही होता है कि आप यहाँ से ट्रेंडिंग टैब से कॉइन्स उठाओ। एडिशनली आप ट्विटर पे जाके भी देख सकते हो कि उनके अराउंड क्या चार्टर हो रही है, क्या यहाँ पे कोई नई न्यूज़ आ रही है, कुछ हो रहा है। आप चाहे तो ऑन चेन डेटा देख सकते हो, देख सकते हो कि क्या इसकी वेल होल्डिंग इंक्रीज हो रही है। अगर उसकी वेल होल्डिंग इंक्रीज हो रही होती है धीरे धीरे बट सिग्निफिकेंटली नहीं हो रही होती है, तो इसका मतलब है कि उसको पंप करने का प्लान हो रहा है। एंड अगर वेल होल्डिंग्स डिक्रीज हो रही होती है, इसका मतलब है कि they are now starting to sell. TRB पे हमने ये देखा था। तो होपफुली now you understand कि कैसे आप ट्रेंडिंग कॉइन्स फाइंड कर सकते हो एंड किस तरीके से आप उनको ट्रेड कर सकते हो। That was a quick update with a quick tutorial. So hopefully you guys liked it. Make sure to hit the like button and subscribe to the channel if you new here. Thank you for watching and I will see you in the next video.
No बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो में बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ आज कश तुझको दूं पहला पफ मैं ले लूं चाहता मुझको खून बचले बेटा।